पेक्ते हुए सुन योज़ित तरीके से 24 घंटे के भीतर उनकी सदस्ता को रद कर दिया गया विपक्ष मसबूत हो तो लोकतंत्र मसबूत होता है ये CM सुखू का बयान है जिस तरीके से राहूल गांधी की लोकसभा की सदस्ता को रद कर दिया गया है उसके बाद से ही कॉंग्रिस लगातारिस को लेकर विरोज जता रही है लोकतंत्र का गला घोटने जैसे शब्दों का इस्तिमाल किया जा रहा है और एक बार फिर सीम सुखु ने इस पूरे मुद्दे पर बयान दिया उन्होंने कहा है कि राहूल गांदी की बड़ती लोक ब्रेता जोने भारत जोडो यात्रा के दौरान हासिल हुई है उससे भाजपा घबरा गई है 2024 के लोक सबाच रावों के मदे नजर सुन्यों जित तरीके से राहूल गांदी के खिलाफ ये साज़श रची गई है राहूल गांदी जी ने कन्या कमारी से लेकर कश्मीर तक की अपनी लोक तंतर को मजबूत करने के लिए अपनी यात्रा शुरू की कि बारत जोडो नाम दिया ये नाम क्यों दिया गया क्योंकि लोक तंतर कमेजोर हो रहा था इसलिए लोक तंतर को मजबूत करने के लिए उनका भारत जोडो एक अभ्यान के नातिर उसको आगे बढ़ाया है 2024 में लोकसवा का चुनाव है इस देश्टी कौन से एकदम नेका ऐसा फैसला आया जिसमें 24 गंटे में उनकी संसस दस्ता को रद कर दिया गया मैं ये कहना चाहूंगा लोकतंतर तभी मजबूत हो सकता है जब विपक्ष मजबूत और हिंदुस्तान की सबसे बड़ी विपक्षी पार्टी कॉंग्रेस पार्टी है उस कॉंग्रेस पार्टी के जो सबसे बड़ी विपक्षी पार्टी है उसका सबसे बड़े नेता राहूल गांदी जी है उन्होंने देखा कि राहूल गांदी ही जी एक ऐसे रखती है जो आज समाज के सभी वर्गों की आवाज उठा रहे हैं